Param Dwij, सबसे पहले जो हमारे ऑडियंस का क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत सारे लोग वीडियोस में ऐसा पूछ रहे हैं कि कई बार ऐसा देखा गया है कि जो राजनीतिक विषय हैं उन पे आप चर्चा करने से थोड़ा सा कतराते हैं या फिर आपने कभी चर्चा नहीं की है, तो आपका क्या मानना है कि जो भारतीय राजनीति है या जो 2024 के जो चुनाव हैं उसमें नरेंद्र मोदी जी का क्या रुख होगा, क्या वो 2024 में चुनाव जीतेंगे?
देखिए, राजनीति मेरा विषय नहीं है, मेरी कोई एक्सपर्टीज नहीं है और कोई उत्सुकता भी नहीं है जानने की। और दूसरी बात, भारतीय राजनीति की तो उसके बारे में तो वैसे ही कुछ नहीं पता है, जो राजनीति में उनको भी नहीं पता है। और मैं तो भारतीय सिटीजन भी नहीं हूँ, मेरे पास तो वोट डालने का भी अधिकार नहीं है। अब 2024 में election है आपके, तो कौन जीतेगा या कौन हारेगा, मेरे को लगता है कि जीत और हार राजनीति में ही नहीं बल्कि जीवन में भी एक बहुत छोटी सोच है। एक कहावत है इंग्लिश की, people get the government they deserve, और यही होता है। आप जब से भारत में स्वतंत्रता के बाद राजनीति में कितने लोग आए, कितने लोग गए, कितनी पार्टियां बनी, कितनी पार्टियां बिगड़ी, कुछ उठी, कुछ खत्म हो गई, कुछ चल रही हैं,
जी।
कुछ लोग इकट्ठे होंगे, कुछ लोग फिर से बिखर जाएंगे। तो जैसे जैसे शिक्षा के माध्यम से या विकास के माध्यम से लोगों में चेंज आएगा, और वो आ रहा है और अच्छे तरीके से आ रहा है, जैसे जैसे विकास होगा, जैसे जैसे लोगों की सोच और समझ बढ़ेगी। अभी मैं किसी से बात कर रहा था तो वो कह रहे थे कि जो अमेरिका में अगला election होने वाला है उसमें जो भी कैंडिडेट्स हैं दो पार्टियों के, तो वो इस मुद्दे पे चुनाव लड़ रहे हैं कि जो सोशल सिक्योरिटी पेमेंट लोगों को मिलता है उसको कम करना है, कि सरकार का देश का खर्चा सोशल सिक्योरिटी में ज्यादा जा रहा है, उसको कम करना है। तो वह वहां के लोगों की सोच हो सकती है, और हो सकता है क्योंकि दोनों ही लोग इस बात पे कर रहे हैं तो इसका मतलब यही लोगों की डिमांड है, और उसी डिमांड को पूरा करने के लिए वो उसको चुनावी मुद्दा बनाए हुए हैं।
हमारे यहाँ भारत में आप करके देखिए कि आपको जितनी बिजली पर यूनिट आपका खर्चा आता है दुगना कर दूंगा मैं, क्योंकि देश को मेरे को आगे बढ़ाना है, तो ये गारंटी है कि वो आदमी तो नहीं बनेगा।
जी।
तो कौन आएगा कौन नहीं आएगा, लेकिन मेरे को दाता पे विश्वास है। भारत एक प्राचीन सभ्यता है और जो चीज़ जितनी प्राचीन होती है, जितनी पुरानी होती है, उसमें उतनी ज़्यादा मिलावट, उतना ही ज़्यादा गिरावट भी समय के साथ साथ आती है। जो लोग नए नए विकसित होते हैं उनकी विकास की दर ज़्यादा होती है। और जब कोई पुरानी सभ्यता या पुरानी संस्कृति या पुरानी राजनीति नीचे गिरती है तो उसके उत्थान के लिए भी लोग खड़े होते हैं। और मुझे लग रहा है, ऐसा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा लोगों से बात करके समझ में आता है कि वो चेंज हुआ है और वो चेंज हो रहा है और वो चेंज अच्छे के लिए हो रहा है। And believe me, people will get the government they deserve. और आशा करता हूं, परमात्मा से प्रार्थना करता हूं कि भारत के भविष्य के लिए, विश्व के भविष्य के लिए, विश्व की शांति के लिए भारत को एक अच्छी, स्थायी, सुदृढ़ और मानव कल्याण की दिशा में काम करने वाली सरकार दे।
जी।